नमस्कार, लखनऊ न्यूज और उत्तर प्रदेश समाचार में आप सभी का स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर सभी नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगली वीडियो मिले आपको सबसे पहले। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने ज़िले का नाम अवश्य लिखें ताकि हम आपके ज़िले की भी खबरें दे सकें। तो आइए देखते हैं लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के प्रमुख समाचार। दिवाली और छठ पूजा में यूपी बिहार से आने वाले लोगों की बढ़ी मुसीबतें, ट्रेनें फुल तो फ्लाइट का किराया दोगुना। त्योहारों का सीजन शुरू होते ही यूपी और बिहार से बाहर रहने वाले लोग बड़ी संख्या में यूपी और बिहार लौटते हैं। ट्रेनों में लंबी वेटिंग के बाद मजबूरन लोग हवाई सफ़र की तरफ रुख कर रहे हैं, लेकिन हवाई सफ़र के लिए उन्हें टिकट से अधिक कीमत चुकानी पड़ रही है। हालांकि जिन लोगों ने दो तीन महीने पहले टिकट ले लिया था उन पर नया दर लागू नहीं होता है। पेंशन धारकों पर मेहरबान यूपी सरकार, बढ़ेगी अविवाहित विधवा व तलाकशुदा पुत्रियों की पेंशन। प्रदेश सरकार के शासनादेश में कहा गया है कि पेंशन धारकों की अविवाहित विधवा या तलाकशुदा पुत्रियों को वही पारिवारिक पेंशन अनुमान्य है जो दिवंगत सरकारी कर्मचारी पेंशनर के आश्रितों को स्वीकृत की गई है। दीपावली पर राज्य कर्मचारियों को महंगाई भत्ता और पेंशन धारकों की महंगाई राहत बढ़ाने के निर्णय के बाद अब उत्तर प्रदेश सरकार पेंशन धारक आश्रित पर भी मेहरबान हो गई है। सरकार ने पेंशनरों की अविवाहित विधवा या फिर तलाकशुदा पुत्रियों की पेंशन को भी बढ़ाने का फैसला किया है। वाकई में ये एक अच्छी खबर है। नौकरी के नाम पर करोड़ों की ठगी करने वाले को एसटीएफ ने धर दबोचा। 300 लोगों से लिया था तीन तीन लाख रुपए। लखनऊ में नौकरी दिलाने के नाम पर 300 बेरोजगारों से करोड़ों की ठगी करने वालों को एसटीएफ की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपित के पास से फर्जी नियुक्ति पत्र, परिचय पत्र समेत कई अन्य दस्तावेज बरामद किया गया है। मंडी परिषद, एफसीआई और ग्रामीण अभियंत्रण समेत अनेक सरकारी विभागों में नौकरी दिलवाने के नाम पर बेरोजगारों से करोड़ों की ठगी करने वाले जालसाज को एसटीएफ ने गिरफ्तार कर लिया है। यूजी, नीट, पीजी काउंसलिंग के लिए आज होगी सीट आवंटन रिजल्ट। राउंड वन काउंसलिंग के लिए सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आज यानी कि 6 अक्टूबर को जारी किया जाएगा। गौरतलब है कि 50 फीसदी स्टेट कोटे की सीटों पर नीट काउंसलिंग संबंधित राज्य प्रशासन की ओर से आयोजित की जा रही है। देवरिया में बड़ा हादसा, दशहरा मेले में घुसा तेज रफ्तार ट्रक, कई घायल। उत्तर प्रदेश के देवरिया में मंगलवार की रात एक बड़ी घटना घटी जिसमें दो मासूम छात्राओं की मौत हो गई। दोनों बच्चियां आपस में चचेरी बहन हैं। दोनों सदर कोतवाली थाना क्षेत्र के कतराड़ी गांव की रहने वाली हैं। छात्राएं दशहरा का मेला देखने के लिए शहर में आई थी, तभी नशेबाज ट्रक चालक ने सदर कोतवाली थाना क्षेत्र के विजय चौक पर कई लोगों को रौंद दिया, जिनमें कई लोग चोटिल भी हो गए हैं। करीब आधा दर्जन वाहन क्षतिग्रस्त हो गए हैं। घटना की सूचना मिलते ही एसपी समेत आला अधिकारी मौके पर पहुंच गए और ट्रक को कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई में जुट गए हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि यह पूरी घटना सदर कोतवाली थाने से महज 50 मीटर की दूरी पर हुई है।
गाजियाबाद के लोनी इलाके में गैस सिलेंडर फटने से गिरा मकान। दिल्ली से सटे गाजियाबाद के लोनी इलाके में बबलू गार्डन निठौरा में गैस सिलेंडर फटने से एक मकान भड़बड़ा कर गिर गया। मौके पर पुलिस व दमकल विभाग के अधिकारी राहत व बचाव कार्य में जुटे हैं। मिल रही जानकारी के मुताबिक खाना बनाते वक्त यह हादसा हुआ। जिस समय हादसा हुआ उस वक्त घर में पांच लोग मौजूद थे। दुर्गा पूजा में घुनुची नृत्य होता है बेहद खास। शक्ति की आराधना का पर्व है शारदीय नवरात्र। मेरठ के सदर दुर्गाबाड़ी में मां भगवती की स्तुति के दौरान धुनुची नृत्य देखने को मिला। दरअसल बंगाली परंपरा के अनुसार जब मां दुर्गा की स्तुति करते हुए आरती की जाती है तो भक्त घुनुची नृत्य करते हैं। नृत्य करते समय नारियल के आकार के गोले में अंगार रखा जाता है। जब भक्त इस अंगार वाले पात्र को हाथ में लेकर नृत्य करते हुए विधि विधान के साथ पूजा अर्चना करते हैं तो एक अलग ही समा बंध जाता है। पसंद आई भाभी तो इंस्टाग्राम पर कर दी फोटो अपलोड, पहुंच गया जेल। रिश्ते में लगने वाले भाभी की फोटो अपने संग इंस्टाग्राम पर पोस्ट करना एक युवक को महंगा पड़ गया। भाभी की फोटो अपलोड करने पर ऐसा हंगामा बरपा कि मामला थाने तक पहुंच गया और फिर युवक को जेल की हवा खानी पड़ी। पूरा मामला पीलीभीत जनपद के बिलसंडा थाना क्षेत्र के एक गांव का है। विवादों में फिल्म आदि पुरुष। यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने कहा, बर्दाश्त नहीं हिंदू देवी देवताओं का अपमान। रामायण महाकाव्य पर आधारित मशहूर डायरेक्टर ओम राउत की फिल्म आदि पुरुष विवादों में घिरती जा रही है। हाल ही में रिलीज हुए फिल्म के टीजर को लेकर कड़ी आपत्ति जताई जा रही है। इसी कड़ी में फिल्म आदि पुरुष को लेकर उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने तीखी प्रतिक्रिया जताई है। मंगलवार को बयान जारी कर उन्होंने कहा कि हिंदू सभ्यता और भारत की संस्कृति में भगवान राम जन जन में बसे हुए हैं। उनका अपमान किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। डायना पेंटी की ग्लैमरस तस्वीरें देख फैंस के दिलों में बजी घंटियां। इंडो वेस्टर्न ड्रेस में दिखी बेहद प्यारी। सैफ अली खान और दीपिका पादुकोण की फिल्म कॉकटेल से दर्शकों के दिल पर छा जाने वाली बॉलीवुड की खूबसूरत अदाकारा डायना पेंटी अपने फैशन को लेकर अक्सर खबरों में छाई रहती हैं। इनकी फैशन डायरी दिन पर दिन बेहतर होती जा रही है। इसका सबूत है उनका इंस्टाग्राम पोस्ट। देखिए, ये हैं उनकी लेटेस्ट तस्वीरें। और अंत में लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के मौसम समाचारों पर एक नज़र। लखनऊ समेत कई जिलों में होगी बारिश। मौसम विभाग ने भारी बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने लखनऊ समेत यूपी के कई अन्य जिलों में 8 अक्टूबर तक भारी बारिश के लिए येलो अलर्ट और ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी लखनऊ के साथ साथ प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में मध्यम बारिश से आसार हैं, जबकि कुछ जिलों में भारी बारिश के लिए चेतावनी भी जारी की गई है। तो ये थे लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के प्रमुख समाचार। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर सभी नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि कल की वीडियो मिले आपको सबसे पहले। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने ज़िले का नाम अवश्य लिखें ताकि हम आपके ज़िले की भी खबरें दे सकें। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।